नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सभी लोग। आप सभी का स्वागत है पुनः आपके अपने यूट्यूब चैनल क्लास 24 आप राजस्थान पर। आशा और उम्मीद करता हूं सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और तैयारी में अब तो वास्तव में लग भी गए होंगे। तो फिर चिंता किस बात की है, हम राजस्थान में सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियमों की चर्चा कर रहे हैं और राजस्थान सेवा नियम की क्लास आपकी कंप्लीट हो चुकी है। उसकी पीडीएफ आपको मिल जाए, पीडीएफ से मतलब उसका जो प्लेलिस्ट में उसकी पूरी क्लासेज हैं और पीडीएफ भी आपको जल्द ही मिल जाएंगी। और आपको जल्द ही आरएसआर की जो विद्यार्थी पहले कनेक्ट नहीं हो पाए थे, वो लाइव नहीं देख पाए, कुछ चटमटी बातें आपसे नहीं हो पाई, टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आपको बिल्कुल शानदार तरीके से देखो, लेखा जो नियम है वो बहुत इतने मतलब इतना ग्रंथ है, उस ग्रंथ में से हम उन चीजों को निकालने की कोशिश कर रहे हैं जो लाइनें इंपॉर्टेंट है। पीडीएफ आपको पूरी कंप्लीट पीडीएफ मिलेगी जिसमें आपको टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें भी आपको पीडीएफ में देखने को मिलेगी, पर हाँ जो चीजें वास्तव में इंपॉर्टेंसी रख रही हैं वो क्लास पूरी मैं आपको करवाने वाला हूं, तो चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं। वो 12 घंटे की मैराथन जल्दी ही आपको देखने को मिलेगी। चलिए आज के सेशन को शुरुआत करते हैं। बुधवार का दिन है, बड़ा प्यारा दिन है। 74 से 124 तक की बात करनी है। 79 मार्फत, किसी के मार्फत हमको भुगतान करना हो, वो बात हमने कर दी थी। अब पहचान पत्र वाली जो बात है वो यहां पर चलती है। नियम नंबर इक्यासी, सॉरी नियम नंबर इक्यासी की बात करें, बिल्कुल हाँ, नियम नंबर 80 में हमने वो बात कर ली थी, नियम नंबर इक्यासी की अब बात करते हैं। नियम नंबर इक्यासी हमें क्या कहता है उसकी भी चर्चा करते हैं। फटाफट सभी साथी जुड़ जाइए, एक बार सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि आपको मजा आ जाए। ठीक है, पहचान पत्र पर भुगतान बैंक नियम से संलग्न प्रपत्र में ही परिचय पत्र प्रस्तुत करने पर भुगतान करेगा। भाई साहब अगर आप भुगतान लेने जा रहे हैं तो आपको एक विभाग जो है सरकारी बिलों का भुगतान करेगा। ठीक है, परिचय पत्र प्रस्तुत करने पर आपको अपना परिचय पत्र प्रस्तुत करना होगा। ठीक है, हाँ, अब ये परिचय पत्र किसके द्वारा जारी किए जाएंगे? पहचान पत्र कोषाधिकारी द्वारा जारी एवं हस्ताक्षरित होगा तथा कर्मचारी के हस्ताक्षर भी होंगे। जो परिचय पत्र होगा भाई साहब वो कोषागार, कौन सा गार? कोषागार वाला सिस्टम याद रखिएगा। ठीक है, हाँ ठीक है, कोषागार के हस्त, कोषागार के हस्ताक्षर यहां पर होंगे, कोषागार का हस्ताक्षर होगा, साथ में स्वयं का हस्ताक्षर होगा, कोषागार का हस्ताक्षर होगा, साथ में स्वयं का हस्ताक्षर होगा, यह भी ध्यान रखिएगा। आगे की यहां पर और कुछ चर्चा, एक दो चीजें और जो हमारे लिए काम की है। हाँ बिल्कुल ठीक है, वेरी गुड। अब देखो कोषागार का जो अधिकारी है, कोषागार अधिकारी, कोषागार का जो अधिकारी है तीन फोटो प्राप्त करेगा। कितनी? देखो तीन फोटो प्राप्त करेगा, समझो मेरी बात, उस परिचय पत्र वाले व्यक्ति की तीन फोटो प्राप्त करेगा, तीन फोटो प्राप्त करेगा। कर लिए भाई साहब, तीन फोटो क्या करेगा, प्राप्त कर लेगा। एक उस प्राप्त करने पर एक प्रति, एक प्रति फोटो की एक प्रति पहचान पत्र पर, पहचान पत्र पर चिपकाएगा। फोटो की एक प्रति पहचान पत्र पर चिपकाएगा और याद रखिएगा, और साथ में उसका पूरा का पूरा विवरण भरेगा। ठीक है, चिपकाएगा वह। ठीक है, चलिए यहां तक उम्मीद करता हूं कि मामला सही होगा। हाँ क्लियर है। अब और क्या करेगा, चित्र के दाएं कोने पर, चित्र के दाएं कोने पर, हाँ चित्र के दाएं कोने के, दाएं कोने के ऊपरी भाग पर, चित्र के दाएं कोने के ऊपरी भाग पर फोटो और कार्ड दोनों, फोटो और कार्ड दोनों को कवर कर, मतलब फोटो और कार्ड दोनों को कवर कर, कवर कर हस्ताक्षर करेगा। अब आपके समझ में नहीं आया होगा, पर एक माध्यम से मैं आपको अच्छे तरीके से समझा देता हूं। ये पूरा परिचय पत्र है, ये परिचय पत्र का कार्ड है, यहां पर उस भाई साहब ने फोटो चिपका दी, ठीक है, तो यहां से वो फोटो पर हस्ताक्षर करेगा, जो ऐसे करेगा, जो कार्ड पर भी हो और फोटो पर भी हो, ठीक है, ऐसे हस्ताक्षर करेगा। हाँ, अब मान लीजिए जो कैशियर का, जो कैशियर को जो परिचय पत्र दिया गया है भुगतान प्राप्त करने के लिए, मान लो कैशियर में परिवर्तन हो जाए, दूसरा कैशियर आए तो क्या होगा? देखो कैशियर के, कैशियर के परिवर्तित होने पर डीडीओ, आहरण वितरण अधिकारी, वही हेड यही है डीडीओ, संबंधित पहचान पत्र, संबंधित पहचान पत्र प्राप्त करेगा, उससे वापस ले लेगा, भैया वापस दे रहे, और कोषागार को भेज देगा ताकि वो कोई पीछे चीटिंग वीटिंग वाला मामला ना हो सके, और कोषागार को भेजेगा। समझ गए मेरी बात? कोषागार को क्या करेगा, वापस भेज देगा, और जो नया कैशियर है उसका विवरण भी भिजवाएगा। प्रोसेस पहले वाला बैकअप वही रहेगा, वही तीन प्रतियां फोटो की लेगी, एक फोटो उस पर चिपका देंगे, वो सारी चीजें आपको मैंने पहले बता दिया। हाँ, कोषागार को भेजेगा और साथ में नए कैशियर, साथ में नए कैशियर का विवरण भेजेगा। अब कोषागार का अधिकारी क्या करेगा ये बताओ, कोषागार का अधिकारी उस कार्ड को लेकर क्या करेगा? हवन थोड़ी करेगा। कोषागार क्या करेगा, जो पुराना कार्ड है उसे रद्द कर अपने रिकॉर्ड में रख लेगा। कोषागार अधिकारी पुराने कार्ड को रद्द कर अपने रिकॉर्ड में जमा कर लेगा। अपने रिकॉर्ड में क्या कर लेगा, जमा कर लेगा। ठीक है, तो याद रखिएगा कैशियर के परिवर्तित होने पर डीडीओ संबंधित पहचान पत्र रिसीव करेगा और उसे कोषागार में भेज देगा, साथ में नए कैशियर की डिटेल भी भेज देगा। कोषागार का अधिकारी क्या करेगा, उस विवरण, उस पुराने कार्ड को तो कर देगा रद्द और अपने रिकॉर्ड में उसे क्या कर लेगा, जमा कर लेगा। यह था आपका नियम नंबर इक्यासी, पहचान पत्र के आधार पर भुगतान की बात यहां पर की गई थी। अब करते हैं दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू की तरफ बढ़ते हैं।
दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें, नियम नंबर 82। हाँ साथियों, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को राम राम, खम्मा गणी, राधे राधे। जो सरकारी ट्रांजैक्शंस होते हैं उनको पूर्ण रुपयों में बदलना, यानी पूर्ण रुपयों में कैसे बदलना, 50 पैसे से अधिक का भाग हो तो रुपए में, 50 पैसे से कम है तो उस भाग को छोड़ देंगे और जहां पर है मामला वहीं पर रोक देंगे, ठीक है। हाँ चलिए, सरकारी लेन देन को, सरकारी लेन देन को पूर्ण रुपए में परिवर्तित करना, 50 पैसे से अधिक होने पर एक रुपए में बदला जाएगा तथा 50 पैसे से कम होने पर हटा दिया जाएगा। 50 पैसे से कम होने पर हटा दिया जाएगा। तो सरकारी लेखे को पूर्ण रुपए में बदलने वाली बात आपको यहां पर देखनी होगी। हाँ हाँ क्लियर है। चलो एग्जाम्पल के तौर पर 50 पैसे, ठीक है। चलिए दस हजार पांच सौ पॉइंट पिचहत्तर पैसे, दस हजार पांच सौ पॉइंट पचास पैसे, ठीक है। हाँ 50 पैसा है तो ये हो जाएगा, 75 पैसा है तो ये हो जाएगा दस हजार पांच सौ एक रुपए, इधर हो जाएगा दस हजार पांच सौ रुपए। थोड़ा ध्यान रखिएगा, 50 पैसा अंडर में आएगा, अप में नहीं आएगा, इसलिए 50 पैसे वाला आपको लिखा है। हाँ ठीक है, तो इस चीज को आपको याद रखना है, इस चीज को पता होना चाहिए। कल ना आप अकाउंटेंट बनेंगे तो आपको ऐसे ट्रांजेक्शन्स बदलने जरूर होंगे। हाँ बहुत बढ़िया दोस्तों, चलिए, आपके लिए कंप्यूटर की क्लास भी अरेंज करवा दी है। कल पहली क्लास थी, बहुत अच्छा रेस्पॉन्स देखने को मिला। शाम को चार से पांच, कितने बजे? शाम को चार से पांच आपकी क्लास है, डेली होगी कंप्यूटर की, शाम को चार से पांच। बिल्कुल फ्री थ्योरी करवा रहा हूं, बिल्कुल आप नोट्स बना लें और पढ़ लें, ठीक है। हाँ, ये हो गया है। नियम नंबर तिरासी हमें कहता है बिल पंजिका। ये क्या होती है बिल पंजिका? मान लीजिए जितने भी बिल आपने कोषागार में भेजे हैं, जितने भी बिल क्रमबद्ध रूप से इतनी तारीख को, इस तारीख को, इस तारीख को, इस तारीख को, इस तारीख को, जितने भी बिल आपने कोषागार में भेज दिए, तो कोषागार में भेजने से पूर्व एक जी ए फिफ्टी नाइन में एक प्रपत्र दिया गया है। उस प्रपत्र में बिलों को पूरा लिखा जाएगा क्रमबद्ध रूप से, उनकी संख्या लिखी जाएगी, उसे कहते हैं बिल पंजिका। यानी उन बिलों की डिटेल ना देखकर बिल पंजिका निकाले, कोई बिल नंबर है उसको खट देगा, ये बिल भैया इतने रुपए का था, इसके लिए था, इतनी तारीख को भेजा था, तो समराइजिंग कह सकते हैं आप, इंडेक्स कह सकते हैं आप। तो बिल पंजिका, बिल पंजिका सभी बिलों को कोषागार में भेजने से पूर्व बिल पंजिका जी ए फिफ्टी नाइन में दर्ज करने के पश्चात ही भेजा जाएगा, ठीक है। जी ए फिफ्टी नाइन पर पत्र में लिखने के बाद उसमें दर्ज एंट्री करने के बाद ही हम उसे भेजेंगे, नहीं तो नहीं भेजेंगे। यह आपको अच्छे से पता होना चाहिए। हाँ, चलिए अब दावों को प्रस्तुत करना, नियम नंबर चौरासी, दावों को प्रस्तुत करना। डीडीओ आहरण वितरण अधिकारी जो भी दावे हैं उनको प्रस्तुत या क्लेम करेगा। कोषागार को प्रस्तुत जो चेक हमने दिया है तो चेक पर भुगतान की रसीद दी जाएगी, ठीक है। परंतु जहां नीड होगी, जहां आवश्यकता होगी, वहीं पर ही रसीद दी जाएगी। जहां आवश्यकता होगी वहीं पर रसीद दी जाएगी, ठीक है। चलो बढ़ते हैं आगे। दावों को प्रस-, दावों को प्रस्तुत करना, ठीक है। कोषागार में बिल जीए चौबीस प्रविष्टि के बाद भेजा जाएगा तथा बैंक से भुगतान जीए पच्चीस में प्रविष्टि के बाद किया जाएगा। हाँ, कोषागार में बिल जीए ट्वेंटी फोर और बैंक के मामले में जीए ट्वेंटी फाइव में एंट्री करने के बाद ही क्या किया जाएगा, दावों को प्रस्तुत किया जाएगा, ठीक है। हाँ, चलिए अब एक चीज इसमें दी गई है, बिल प्रेषण पंजिका। ये क्या है? बिल प्रेषण पंजिका। देखिए कार्यालय का जो अध्यक्ष है, मैं आपको ज्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा, जीए 24 याद रखना है, पहले जीए 59 ए में ये बात की गई थी। हाँ, जो कार्यालय का अध्यक्ष है, कार्यालय अध्यक्ष जो हमारी एक निश्चित प्रपत्र या कार्यालय अध्यक्ष प्रपत्र जीए 24 में, पहले ये जीए 59 ए में शामिल था, ठीक है, मैं एक बिल प्रेषण पंजिका, प्रेषण का मतलब जो चीज भेज दी गई है, बिल प्रेषण पंजिका मेंटेन करेगा, मेंटेन करेगा हिंदी में उसे कहते हैं संधारित करेगा, मेंटेन करेगा, क्या करेगा उसे मेंटेन करेगा, जिसमें प्रत्येक बिल, जिसमें प्रत्येक बिल को दर्ज कर, प्रत्येक बिल को दर्ज कर कोषागार में भेजे जाएंगे। ठीक है, क्लियर है यहां तक। अब जो इंपॉर्टेंट चीज है वो इंपॉर्टेंट क्या है वो लिख रहा हूं इसी में, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लिखवा दी मैंने। कई बच्चे कहते हैं गुरुजी कम लिखवा रहे हो, देखो मैं बोलेगा वही चीज करवाऊंगा जो पेपर्स में आई है। और इस शनिवार को राजस्थान सेवा नियम के दो पेपर, मतलब अकाउंटेंट के दो पेपर लग चुके हैं। राजस्थान सेवा ने तो उन 25 25 50 क्वेश्चन है अपने पास, कितने क्वेश्चन है? 50 क्वेश्चन है, उनकी बात करेंगे। कोषागार में भेजे जाएंगे। राजपत्रित अधिकारी, इसको याद करना डिब्बे वाली बात को, राजपत्रित अधिकारी पंजिका की जांच, राजपत्रित अधिकारी पंजिका की जांच करेगा। कैसे करेगा? 2 सप्ताह में एक बार जांच, 2 सप्ताह में कहीं पता चले एंट्री करते समय बिल को ही मिस कर दिया गया हो, ऊपर का ऊपर ही उड़ा दिया गया हो, ठीक है। दो सप्ताह में एक बार करेगा। राजपत्रित अधिकारी पंजिका की जांच दो सप्ताह में एक बार करेगा। उसके बाद आपको पता है बिलों की बात हो, जीए चौबीस, जीए पच्चीस जो मैंने आपको सीधे बता ही दिया गया है। हाँ ठीक है, ठीक है, हाँ। पर एक आजकल आधुनिक जमाना है गुरुजी, क्या आधुनिक जमाना है, मान लो बिल आई नहीं, सीधा ई स्कीम के माध्यम से, इलेक्ट्रॉनिक स्कीम के माध्यम से बिल को सीधे सिस्टम से कोषागार में भेज दिया जाए, फिर कहां एंट्री करेंगे, ठीक है। तो देखो ई स्कीम से बिल सीधे कोषागार में भेजा जाए, भेजा जाए तो जीए 24 की आवश्यकता नहीं है। जीए 24 की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसके लिए डीडीओ आहरण वितरण अधिकारी, डीडीओ व टीओ ट्रेजरी ऑफिसर कोषागार अधिकारी, टीओ का मतलब ट्रेजरी ऑफिसर कोषागार अधिकारी, डीडीओ व टीओ को वह चीज उपलब्ध है, टीओ को ट्रैकिंग सिस्टम, ट्रैकिंग सिस्टम उपलब्ध है जिससे उसकी रिपोर्ट प्राप्त की जा सकती है, जिससे उसकी रिपोर्ट जिससे उसकी रिपोर्ट प्राप्त की जा सकती है। अब कहां पहुंच गया बिल? अंदर पहुंच गया। तो देखो इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक भुगतान के मामले में मामले में टीवी संख्या, टीवी संख्या, टीवी का मतलब टेलीविजन नहीं, ट्रेजरी वाउचर, टीवी का मतलब क्या है? ट्रेजरी वाउचर, टीवी संख्या की रिपोर्ट सिस्टम पर सिस्टम पर उपलब्ध होगी। पर इसकी निगरानी के लिए कुछ ना कुछ तो किया जाएगा। तो देखिए ये भी अब यहां पर इंपोर्टेंसी शो करेगा। ये डिब्बा बना दिया मैंने, डिब्बे का मतलब इंपोर्टेंसी शो होगी। इसकी निगरानी हेतु जी ए चौबीस में तो आवश्यकता ही नहीं है, परंतु इसकी निगरानी हेतु इसकी निगरानी हेतु डीडीओ टीवी नंबर को, डीडीओ टीवी नंबर को यानी ट्रेजरी वाउचर नंबर को जी ए पच्चीस में रखेगा। टीवी नंबर को जी ए पच्चीस में रखेगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ। चलिए, ये आपका नियम नंबर 84 समाप्त होता है। ठीक है, दावों को प्रस्तुत करना, क्लियर है। उसके बाद अब रसीदों के लिए टिकट, नियम नंबर 85, रसीदों के लिए टिकट यानी 5000 से अधिक की समस्त जितनी भी राशियां हैं उन पर रेवेन्यू स्टाम्प अवश्य लगा जाना चाहिए। यानी रसीद पर वो टिकट आता है छोटा सा एक रेवेन्यू टिकट जिसे कहते हैं, ठीक है।
जब तक कि उस ट्रांजैक्शंस को, उस समस्त राशियों के मामले को राजस्थान स्टाम्प ड्यूटी एक्ट से रसीद टिकट से मुक्त नहीं किया गया हो। ठीक है, चलिए रसीदों के लिए पांच हजार से अधिक, क्या पांच हजार से अधिक रुपए की समस्त रसीदों पर टिकट अवश्य लगाना चाहिए। पांच हजार से रसीदों के लिए टिकट, आप देखते ना कोई आप स्टाम्प स्टाम्प खरीदते हैं, ठीक है, एक छोटा सा टिकट लगा देते हैं उस पर, रेवेन्यू टिकट, उसे हम क्या कहते हैं, रेवेन्यू स्टाम्प या रेवेन्यू टिकट कहते हैं। यदि ट्रांजैक्शन सरकार की तरफ से हो तो एक रुपए का रेवेन्यू टिकट लगेगा। यदि ट्रांजैक्शन सरकार की तरफ से हो तो एक रुपए का रेवेन्यू टिकट लगेगा। ठीक है, कब कब कौन कौन सी कंडीशन में लगेगा? पहली कंडीशन क्या है, सरकार द्वारा या सरकार की तरफ से प्रस्तुत रसीद, ठीक है, हाँ ठीक है, बिना प्रतिफल के के बिना प्रतिफल के राशि का भुगतान, एग्जाम्पल सहायता अनुदान, उस राशि के बदले हमें कोई प्रतिफल प्राप्त नहीं हो रहा है तो सहायता अनुदान। विभागीय खरीदी के लिए कर्मचारियों, विभागीय खरीदी के लिए, विभागीय खरीदी के लिए कर्मचारियों को भुगतान, ठीक है। लोक निर्माण विभाग, लोक निर्माण विभाग पीडब्ल्यूडी या वन विभाग द्वारा जारी चेक, ठीक है, पोस्टल ऑर्डर या मनी ऑर्डर, मनी ऑर्डर से किया गया भुगतान भारत सरकार को किए गए ब्याज भुगतान पर, भारत सरकार को किए गए ब्याज के भुगतान पर अकाल राहत कार्य में मजदूरी भुगतान पर, अकाल राहत कार्य में मजदूरी के भुगतान पर, वेतन ओब्लिक भत्तों, वेतन भत्तों और अन्य online electronic payment, online electronic payment के मामलों में ये चीजें याद रखिएगा। हाँ हाँ, अब उसके बाद लास्ट में एक नोट देखिए डिब्बे में, जो हमारा आहरण वितरण अधिकारी है डीडीओ के अलावा देखिए जो टीओ है ट्रेजरी ऑफिसर यानी कोषाधिकारी को बिलों का भुगतान उसी कंडीशन में ही करना चाहिए जब बिल पर रसीद टिकट लगा हो। बिल पर अगर रसीद स्टाम्प टिकट रसीद टिकट नहीं लगा हुआ है तो अगर आपने बिल पास कर दिया है तो फिर वो आपकी नैतिक जिम्मेदारी है, उसके लिए लाइबिलिटी आपके पास है। ठीक है, हाँ, याद रखिएगा सौ बातों की एक बात, कोषाधिकारियों कोषाधिकारियों को बिल का भुगतान उसी स्थिति में ही में ही करना चाहिए जब बिल पर जब बिल पर रसीद टिकट रसीद टिकट लगा हो। हाँ, दूसरी पांच हजार, क्या पांच हजार तो ग्रोस वैल्यू भी हो सकती है, सब कुछ काट पीटने के बाद पांच हजार रुपए की सीमा, पांच हजार रुपए की सीमा शुद्ध भुगतान के मामले में है। नेट आप कमाते तो मामले आपके पास आते तो दस हजार रुपए हैं, पर बचते नेट तौर पर बचते दो हजार ही है, बाकी तो खर्चे वर्चे वो हो गए। हाँ, शुद्ध भुगतान के मामले में है, सकल भुगतान के मामले में नहीं, यानी ग्रॉस सबको जोड़ लिया, सकल भुगतान के, अच्छा क्वेश्चन बनेगा यहां से, के मामले में नहीं, सकल भुगतान के मामले में नहीं, सकल भुगतान के मामले में नहीं होगा। तो ये आपका आज का सेशन, कल नए नियमों के साथ पढ़ेंगे। कंप्यूटर क्लास लग रही है चार से पांच, ठीक है, सभी क्लासेज हैं विद इन आपके फॉर्म भर लो एक बार, दस पंद्रह दिन फॉर्म के हो जाते हैं, पंद्रह जुलाई के बाद से आपको मैराथन देना प्रोवाइड करवा दूंगा मैं, और पूरी मैराथन पूरे सब कुछ है वो आपको मिलते जाएंगे। फॉर्म सबको भरना है, कोई भी ये दिमाग ना लगाए कि मैं फॉर्म नहीं भरूं, दोस्तों फॉर्म सबको भरना है, क्लियर है, याद रखिए, क्योंकि वन टाइम रजिस्ट्रेशन कराना है, छह सौ रुपये का मामला वन टाइम है, उसके बाद आपके फार्म फीस से कोई फार्म नहीं लिया जाएगा, कोई फीस नहीं ली जाएगी। तो one time registration OTR form सबको भरना है, जिसके बत्तीस परसेंट आ रहे हैं, तीस परसेंट आ रहे हैं, पैंतालीस परसेंट आ रहे हैं या अस्सी परसेंट आ रहे हैं, फॉर्म सबको फिल करना है। पीडीएफ के लिए Sanjay Sir टेलीग्राम चैनल को आप ज्वाइन कर लें। ऐसे ही हंसते खेलते मुस्कुराते रहें, अपनों के साथ रहें, जबरदस्त रहें, स्वस्थ रहें। और चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि प्रत्येक नोटिफिकेशन मिले। इसके अलावा आपसे कुछ भी चार्ज नहीं किया जा रहा है। आशा और उम्मीद करता हूं कि सभी को मजा आ रहा होगा। ऐसे ही मस्ती से पढ़ते रहिए। सभी को ढेर सारा प्यार। जय हिंद, जय भारत साथियों।